पाइफन पर आधारित एक कॉश्चन है उसको देख लेते हैं एक बार कॉश्चन क्या है देखते हैं यहां से पने न्यू फाइल लेते हैं और यहां पर कॉश्चन क्या है कि यहां पर एक लिस्ट दी गई है एल नाम से लिस्ट है और यहां पर लिस्ट के अंदर क्या है टू है 3 है 4 है 5 है और 6 है यही है ना हम इसको बंद कर रिया यहाँ पर कहा गया है print पहली condition यह दी गई है print और यहाँ पर colon दिया गया है ठीक है यहां दी जिगा यहाँ पर क्या दिया गया है colon तो जब हम l को print कराएंगे और square पर column देंगे और यहां पर minus 3 देंगे, ठीक है, पहली condition तो यह है, ठीक है, minus 2 है, तो minus 2 ही दे देते हैं, तो minus 2 देंगे, तो SM होगा क्या, SM होगा ये कि यहां पर ये minus indexing, negative indexing minus 1 से start रहाए, तो यह minus 1 है और यह क्या है यह minus 2 है ठीक है तो minus 2 का मतलब क्या निकलेगा 5 निकलेगा जाइट सी बात है 5 निकलेगा तो यही आना चाहिए और यही आएगा लेकिन यहाँ पर starting point हमें पता नहीं है ठीक है यहाँ पर क्या है starting point नहीं पता है लेकिन अगर condition ऐसे रहती तो यहाँ पर जरूर 5 आ जाता ठीक है यहां पर दीखें यह 5 आएगा यह यह हो गया तो यह यहां पर इसको save करते है किसी भी नाम से तो दीखें यहां पर 5 आ रहा है ठीक है लेकिन अभी यहां पर दूसरी condition यह दीदी गई है कि यहां पर जो है starting index पता नहीं है यानि starting index mention ही नहीं है तो यानि कि इस तरह की condition है और यहां पर minus 3 दिया गया है ठीक है क्या दिया गया है minus 3 तो minus 3 का मतलब यह हुआ कि starting to ending ठीक है तो लेकिन यहां पर खाली column लगा हुआ है तो column का मतलब तो पूरा index हो जाएगा लेकिन यहां पर minus 3 का मतलब होगा यह minus 1 यह minus 2 और यह minus 3 यारी इन तीनों को print मत कीजिए और इन दोनों को खाली print कर दीजिए ठीक है एक बड़ चेक करते हैं क्या आता है यहाँ पर 5 करते हैं और इसको चलाते हैं तो देखते हैं क्या आता है तो यहाँ पर देखिए 2 और 3 ही प्रिंट हो रहा है ठीक है ना इस तरीके से होगा लेकिन अगर यही केवल अगर यहां पर कॉलन होता तो ऐसे में यह पूरा प्रिंट करता है ठीक है तो देखें यहां पर पूरा प्रिंट कर रहा है और कभी कभी कन्फूस करने के लिए दो कॉलन भी दे देता है तो दो कॉल